नमस्कार, आप देख रहे हैं द लीडर hindi. मैं हूं आपके साथ अलाना खान। उत्तर प्रदेश शिया वक्फ बोर्ड के चेयरमैन और वर्तमान सदस्य वसीम रिजवी की किताब को लेकर हंगामा मचा है। मुंबई की रजा एकेडमी ने इसे पैगंबर-ए-इस्लाम का अपमान बताते हुए विरोध प्रदर्शन किया और पायधूनी थाने में FIR दर्ज कराई है। पिछले सप्ताह ही रिजवी ने गाजियाबाद-डासना मंदिर के महंत यति नरसिंहानंद सरस्वती से इसका विमोचन कराया था। मुस्लिम संगठनों को इस किताब के नाम पर ही आपत्ति है, जो कि पैगंबर-ए-इस्लाम के नाम पर रखा है। रजा एकेडमी का कहना है कि रिजवी ने पैगंबर-ए-इस्लाम के ऊपर किताब लिखकर मुस्लिम समुदाय के जज्बात को चोट पहुंचाई है। इसके विरोध में रजा एकेडमी ने पायधूनी थाने के बाहर धरना प्रदर्शन किया। एकेडमी ने कहा कि नबी की शान में गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। हमारी मांग है कि रिजवी के खिलाफ कार्रवाई की जाए, क्योंकि वो लगातार islam, मुसलमान और पैगंबर-ए-इस्लाम के बारे में गलत बयानी करके समाज की भावनाएं भड़का रहे हैं। बता दें कि इससे पहले जब रिजवी ने कुरान की 26 आयतों को आतंक को बढ़ावा देने वाला बताया था, तब भी एकेडमी ने रिजवी के खिलाफ प्रोटेस्ट किया था और मुंबई में FIR दर्ज कराई थी। एकेडमी ने 12 नवंबर को पैगंबर-ए-इस्लाम की शान में गुस्ताखी के विरोध में मुंबई बंद का आह्वान किया है। त्रिपुरा हिंसा के विरोध में जहां पैगंबर-ए-इस्लाम के खिलाफ नारेबाजी की गई, ये बंद उसी मामले में बुलाया गया है। एकेडमी के महासचिव मोहम्मद सईद नूरी ने कहा कि केंद्र और राज्य सरकारों से हमारी मांग है कि वो हेट स्पीच के खिलाफ सख्त कानून बनाएं। जो लोग धार्मिक रहनुमाओं के खिलाफ गलत बयानी करके समाज की भावनाओं को ठेस पहुंचाते हैं, उन्हें कड़ी सजा मिले। इसको लेकर एकेडमी एक मुहिम चला रही है, जिसके मद्देनजर कई राज्यों की सरकारों को अपना मांग पत्र भी दे चुकी है।